नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्तों पस्तिन तो दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को ले करके जी हाँ दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कलोंजी के फायदे और कलोंजी से उपचार दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि कलो कलोंजी का सेवन किस तरह से करना है और कलोंजी किनके अंड रोगों में कैसे-कैसे आपको फायदा पहुंचाती है तो हेल्थ टिप्स आप सुनते हैं हमारा इसके लिए सुक्रे आप सभी का दोस्तों आएजे देखते हैं विभिन्य रोगों में कलोंजी से उपचार कैसे करे कलोंजी का उपयोग भारते वे अंजनों और मसालों तथा अनेक प्रकार के रोगों को ठीक करने के लिए किया जाता है सबसे ज़्यादा कलोंजी का उपयोग यूनानी दवाओं को बनाने में किया जाता है अंगिनत रोगों को ठीक करने वाला कलोंजी का पोधा सौफ के प पीले फूल आते हैं दोस्तों इनका बीज जिसको हम कलोंजी बोलते हैं वो काले रंगे होते हैं कलोंजी लगभग हर घर में मौजूद रहने वाली चीज है ये जीवन से भर पूर गुणों वाली एक असरदार दवा है लेकिन बहुत कम लोग ही इसके गुणों से वाकिफ हो कलोंजी का सेवन सबसे पहले हम बता रहे हैं आप सभी को दोस्तों कि कलोंजी का सेवन कैसे करें कलोंजी के बीजों का सेवन आप सीधे ही कर सकते हैं इसके अलावा आप इसमें एक छोटा चमच कलोंजी के बीजों को शहद के साथ मिला कर भी सेवन कर सकते हैं कलोंजी को आ दूध ठंधा हो जाए तब इसको चान कर पिए को आप मिकसर में अच्छी तरह से ग्राइन कर लें और पानी या दूध के साथ इसका चूण सेवन कर सकते हैं एक मोडरन तरीका ये भी है कि आप को ब्रेड पनीर तथा किसी अन्य खाद्य पदार्थ पर छिड़क कर भी खा सक हैं दोस्तों कि को कौन सी बिमारी है तो कैसे करना है को नंबर वन दोस्तों आप जली हूई को है और मिला कर रोजाना नीमित रूप से सिर पर मालिश करें इससे गंजापन दूर होता है और अगर आपके बाल झढ़ रहे हैं तो नए बाल उगाते हैं और बाल ज़ड़ने बंद हो जाते हैं नमबर टू को पीस कर सिरके में मिला के रात को सुने से पहले अपने चेहरे पर लगाएं और सुबह ठंड़े पानी से चेहरे को धोलें ऐसा करने से आपके चेहरे के मुहां से साथ दिनों में ही ठीक हो जाते हैं दोस्तों नमबर थर्ड कान की सूजन में या बहरापन में कलोंजी के तेल को अच्छे से कद कदा लें और ठंड़ा होने के बाद कान में डालने से कान की सूजन दूर हो जाती है और साथ ही इसमें कम सुनाई देना और बहरापन जैसे रोगों में भी वायदा होता है दोस्तों नमबर फोर, दस ग्राम कलोंजी के बीज लें और इन्हें आप तीन छोटे चमच शहद के साथ मिला लें या आप रोजाना रात को सोते समय थोड़े दिन तक नियमित रूप से इस्तेमाल कर सकते हैं इससे आपके पेट के कीड़े नश्ट हो जाएंगे नमबर फाइब, प्रसव पीड़ा में कलोंजी का काढ़ा बनागर सेवन करने से प्रसव की पीड़ा में आराम मिलता है दोस्तों नमबर सिक्स पुराने जुकाम और नजले को ठीक करने के लिए आप आधा का पानी में आधा चमच कलोंजी का तेल एवं एक चवथाई चमच जैतून का तेल मिला कर इतना उबाल लें कि पानी खतम हो जाए और केवल तेल ही रह जाए फिर इसके बाद आप इसे चान कर दो ब खाज और खुजली में कलोंजी के चुन को नारियल के तेल में मिलाकर प्रभावी त्वाचा पर जिहां दोस्तों प्रभावी त्वाचा पर मालिश करने से चर्म रोगों में आराम मिलता है और कलोंजी इसे जड़ से खत्म कर देती है जिहां दोस्तों नमबर 8 आँखों मे लाली हो या फिर मोतिया बींद या आपके आखों में पानी आता हो इसके अलावा आखों के रोशनी कम हो या कोई साभी आखों के रोग में आप एक कप गाजर का रस लीजिए और लगभग आधा चमच कलोंजी का तेल अब इसमें दो चमच शहद मिलाकर दिन भर में कम से कम दो बार सेवन करें इससे आपके आखों के सभी नेत्र संबंधी रोग ठीक हो जाएंगे दोस्तों नमबर नाइन एक कप गर्म पानी लें उसमें आधा चमच कलोंजी का तेल डाल कर रात को सोते समय पीने से स्नायूविक विकार वह मानसिक टेंशन दूर होती है दोस्तों जैतून का तेल दोनों को बराबर मात्रा में मिला कर दो दो बूंद नाक में टपकाने से आपकी सर्दी ठीक हो जाती है दोस्तों कलोंजी के तेल को एक चोथाई चमच की मात्रा में एक कप दूद के साथ कुछ दिन तक प्रती दिन पीने और रोग रस्त अंगों पर चमच शहद मिलाकर चाटने से आपका मलेरिया बुखार ठीक हो जाता है दोस्तों कुछ लोगों का सोते समय रात को निंद में विर्य अपने आप निकल जाता है तो ऐसे लोगों को सेव के रस में आधा चमच कलोंजी का तेल मिलाकर दिन में दो बार सेवन करना चाहिए उन का तेल मिलाकर सुबह खाली पेट एम रात को सुते समय सिवन करें इससे 21 दिनों में खून की कमी दूर होती है रोगी को खाने में खटी वस्तूं का उपयोग नहीं करना चाहिए इस दर्मियान दोस्तों यदि आपको बहुत ज्यादा और बार बार छीके आती हैं तो आप क कलोंजी की भस्म को बवसीर के मस्सों पर नियमित रूप से लगाने से बवसीर की बिमारी ठीक हो जाती है दोस्तों किसी को चोट लग जाए या मोच आ जाने के करण शरीर के उस भाग में सुजन आ गई हो तो उसे दूर करने के लिए आप कलोंजी को पानी में पीश कर सु कि सुजन दूर होती है पथरी के रोगों में 250 ग्राम कलोंजी के बीजों को पीश कर 125 ग्राम शहद के साथ मिला लें और फिर इसमें आप आधा कप पानी और आधा चमच कलोंजी का तेल मिला लें इसको आप रोजाना दो बार खाली पेट इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों अ बहुत कम मातरा में दूध निकलता हो तो कलोंजी के लगभग एक ग्राम के मातरा उसको प्रती दिन सुबह श्राम दे सकते हैं इससे प्रसूता इस तिरी के स्तनौ में दूध भनता है दोस्तों किसी को बार बार या बोहुत ज़्यादा हिच्कियां आती हो तो एक ग्राम पीची हुई कलोंजी शेहद के साथ मिलाकर चाटने से हिचकी आनी बंद हो जाती है इसके अलावा अगर आप कलोंजी की आधा से एक ग्राम माता मठे के साथ रोजाना लेते हैं आप अगर तीन बार या चार बार दिन में तो हिचकी आना बंद हो जाती है एक और उपाय है इसका कलोंजी का चून 5 ग्राम मखन के साथ रोज खाएं चार से छे दिन में हिच की आने का रोग दूर हो जाएगा दोस्तों तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि एक कलोंजी हमारे लिए कितना लाबकारी सावित होती है तो इसी प्रकार से अगली बार हम कुछ और नई और श्रधियों को लेकर कि आप सभी के लिए आएंगे दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार